ये तो आप सब लोगों को पता ही है कि हमारी बॉडी में 70% पानी है और पानी हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग है। इसका रोल बॉडी बिल्डिंग में भाई बहुत तगड़ा वाला है, क्योंकि जब आप वर्कआउट करते हो तो वेस्ट के तौर पर आपके शरीर से पसीना निकलता है और उस पसीने के जरिए आपके शरीर से बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स अपने आप निकल जाते हैं, जैसे कि सोडियम, आयरन, पोटासियम, कैल्शियम। और चौंका देने वाली बात तो ये है क्योंकि ये जो सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं ये हमें पानी से भरपूर मात्रा में आसानी से मिल जाते हैं। अब मुझे ये तो नहीं पता कि आप पानी से मिलने वाले माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को अपने शरीर में अच्छे से ले पाते हो या नहीं, लेकिन कुछ लक्षण या फिर साइन जरूर हैं जिनसे आप पता लगा सकते हो कि आपको पानी का रस आपके शरीर में पूरा लग रहा है या नहीं। भाई सबसे पहला, अगर आप जिम वर्कआउट करते हो और जल्दी थक जाते हो 25 मिनट बाद, 30 मिनट बाद, तो भाई साफ सीधे है आपके शरीर में पानी कमी है, फिर पानी का रस आपके शरीर में अच्छे से नहीं मिल पा रहा। आप पानी पी रहे हो भरपूर, लेकिन फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो इसका मतलब भाई आप पानी को अच्छे से नहीं पी रहे। आज की इस वीडियो के बाद मैं आपको सब चीज़ बता दूंगा, पानी कब और कब नहीं पीना चाहिए, पानी कैसे पीना चाहिए, कौन सा पानी पीना चाहिए और पानी को ताकतवर कैसे बनाया जाता है दूध जितना, ठीक है। इस वीडियो में बता दूंगा, इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखते रहो। हालांकि जिम या वर्कआउट करते समय थक जाने के और भी कारण हो सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ा कारण भाई यही होता है पानी का, पानी का रस हमारे शरीर में अच्छे से ना लगना, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आपको पानी कब और कब नहीं पीना चाहिए, उसके बाद बात करेंगे आपको पानी कैसे पीना चाहिए, फिर उसके बाद बात करेंगे कौन सा पानी पीना चाहिए, और सबसे लास्ट में आपको एक मेन चीज बताऊंगा कि पानी को ताकतवर किस तरह बनाया जाता है, दूध जितनी ताकत पानी से कैसे मिलेगी। वीडियो को लास्ट देखते रहो, आपको सब पता लग जाएगा बिल्कुल अच्छे से। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपको पानी कब पीना चाहिए। तो सबसे पहले भाई आपको उषा पान करना है। अब ये उषा पान क्या है उसे बताता हूं। सबसे पहले ये बात सुन लो, आयुर्वेद में ये बात कही गई है कि उषा पान करने वाले व्यक्ति को 150 से ज्यादा रोगों से लड़ने की शक्ति मिल जाती है, यानी कि उस व्यक्ति को 150 ज्यादा रोग नहीं होते, क्योंकि इसका इफेक्ट सीधा हमारे पाचन तंत्र पर पड़ता है, ये हमारे पाचन तंत्र को सीधा सही कर देता है, ठीक है। अब बात करें तो भाई उषा पान क्या होता है। देखो, उषा का अर्थ होता है सूर्य उदय होने से पहले का समय और पान का अर्थ होता है पीना, यानी कि ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सुबह सुबह सूर्य उदय होने से पहले खाली पेट पानी पीना, ठीक है। अब भाई आप हल्का गर्म पानी पियोगे तो आपके लिए बेस्ट रहेगा, एक्सीलेंट रहेगा, ठीक है, क्योंकि सुबह की जो लार है उसको आयुर्वेद में अमृत कहा गया है और जब आप अमृत पीते हो तो भाई आपको फायदा तो पता ही है कितने सारे होने वाले हैं। कुछ फायदे मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहला, आपकी पाचन शक्ति मजबूत होगी। दूसरा, आप पूरे दिन फुर्तीवान रहोगे। तीसरा, माइंड एक्टिव रहेगा। चौथा, डेढ़ सौ ज्यादा बीमारियों से लड़ने की शक्ति मिल जाएगी, पेट से जुड़ी बीमारी, ठीक है। और कोई भी बीमारी हो भाई सबसे पहले पेट से ही शुरू होती है। उसके बाद आपको पानी पीना कब जरूरी है भाई, रात को सोने से 20 मिनट पहले आपको पानी पीना है। इससे क्या होगा, आप सुबह जल्दी उठ पाओगे और दूसरा फायदा ये रहेगा कि आपकी बॉडी जो है वो ठंडी रहेगी, जिससे नाइटफॉल के चांसेस जो हैं कम हो जाएंगे। अगर आप रात को गाय का दूध पीते हो तो आप इसको स्किप कर सकते हो, लेकिन वहीं अगर आप भैंस का दूध पीते हो तो भाई उसे अभी से छोड़ दो और पानी पीना शुरू कर दो रात को एक गिलास, बस, ज़्यादा मत पीना।
उसके बाद पानी पीना कब ज़रूरी है? भाई जब आप वर्कआउट करते हो तो उसके बाद अपने शरीर को ठंडा करके आपको 300 से 500 ml तक पानी पी लेना है, ठीक है। मतलब मान लीजिए आपने वर्कआउट किया और आधे घंटे बाद आपका शरीर सूख गया, ठंडा हो गया, तो उसके बाद आप पानी पी सकते हो। और वर्कआउट से एक घंटे पहले भी आपको पानी जरूर पीना चाहिए प्री वर्कआउट के तौर पर। इसके फ़ायदे क्या है सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। आपको भरपूर एनर्जी मिलेगी। अब पानी कैसा पीना है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, ये नहीं कि कोई भी पानी लेकर गटक लिया, वो भी बताऊंगा, वीडियो को बस लास्ट तक देखते रहो। उसके बाद आपको पानी कब नहीं पीना चाहिए? भाई सबसे पहला खाना खाने के तुरंत बाद बिल्कुल पानी नहीं पीना। वर्कआउट के बीच में आप एक एक घूंट पानी पी सकते हो, एक घूंट ज़्यादा मत पीना, लेकिन वर्कआउट के बीच में आप भरपेट पानी कभी मत पीना। वर्कआउट के तुरंत बाद भी कभी पानी मत पीना। उसके बाद दोपहर में आकर या फिर धूप से आकर आपको पानी नहीं पीना है, या फिर जब आपका शरीर गर्म हो तब भी आपको पानी नहीं पीना है। कबाड़ खाना खाने पर आपको कभी भी पानी नहीं पीना है, ठीक है। और ना ही खाओ तो भाई बेस्ट रहेगा जंक फूड। उसके बाद नहाने के तुरंत बाद पानी कभी मत पीना और वर्कआउट के तुरंत पहले पानी कभी मत पीना। और उसके बाद तेल युक्त चीज़ें जैसे कि मूंगफली, बादाम, नारियल, इन सभी के बाद पानी कभी नहीं पीना। इनसे आपको बहुत सारे प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, शरीर में समस्याएं हो सकती हैं।
डाइजेशन से जुड़ी समस्या।
अगर आप अपना डाइजेशन स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो तो भाई एक मुद्रा इस वीडियो में मैंने बता रखी है, जाकर इस वीडियो को जरूर से देख लेना। बहुत आसान मुद्रा है, आराम से कर लोगे। उसके बाद आपको पानी कैसा पीना चाहिए? भाई अगर आप मुझसे पूछोगे कि आपको पानी कैसा पीना चाहिए तो मैं आपको यही सलाह दूंगा, हल्का गर्म पानी आपको हमेशा पीना चाहिए, चाहे सर्दी हो या फिर गर्मी। लेकिन अगर आप इसे अफोर्ड ना कर सको तो नॉर्मल पानी पी लेना ठीक है। और भाई कभी भी ऐसा पानी मत पीना जो ज़्यादा देर से किसमें रखा हो, प्लास्टिक की बोतल में, ऐसा पानी कभी मत पीना। और हो सके तो कॉपर की टच में जो पानी रखा हो उस पानी को पीना, या फिर कोई कॉपर जग ले लो, उसमें पानी इकट्ठा करके रखो और उसे पियो छः से सात घंटे बाद। और भाई कई लोग ये सोचते हैं कि आरओ का पानी हमारी बॉडी बिल्डिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यह है इसके बहुत सारे फायदे हैं। तो भाई मैं आपको बता दूं ऐसा कुछ नहीं है। जो ये आरओ का पानी है ये ना ही हमारे लिए हेल्दी है और ना ही अनहेल्दी। ये एक तरह का मरा हुआ पानी है जो कि सिर्फ मरीजों के लिए बनाया गया है, उनकी प्यास बुझाने के लिए। हॉस्पिटल्स में इसका प्रयोग मरीजों की प्यास बुझाने के लिए किया जाता है, ना कि उनको पानी के फायदे दिलाने के लिए। बस उनकी प्यास बुझ जाए और उनके जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है वो घर वाले खरीद कर लाकर दे देंगे, पैसे उनके बनते रहेंगे, बस ये फ़र्क होता है। आरओ का पानी भाई कुछ नहीं है, ना ही हमारे लिए हेल्दी ना ही अनहेल्दी, मरा हुआ पानी है। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। जितना हो सके घर का पानी पियो, नलके का पानी पियो, वो भी बेस्ट रहेगा। और मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ पानी को साफ करने की। भाई जो चूना होता है उसे अपने मटके के अंदर ला के रख दो और वो अपने आप सारी गंदगी को नीचे एब्जॉर्ब कर लेगा और ऊपर आपको न्यूट्रिएंट्स युक्त यानी कि ताकतवर पानी छोड़ेगा ऊपर। आपको नीचे से नहीं लेना, ऊपर ऊपर से पानी ले लेना है। ये सबसे देसी जुगाड़ है, सबसे बढ़िया जुगाड़ है। और भाई उसके बाद आपको पानी कभी भी खड़े होकर नहीं पीना और एक साथ ज़्यादा पानी कभी मत पीना। कभी आपको ज़्यादा प्यास लगी और आप एक साथ बहुत सारा पानी गटक लिए तो ऐसा भी कभी मत करना। अगर चैनल पर नए हो तो ऐसे ही अच्छे अच्छे कंटेंट के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को भी लाइक कर देना और कमेंट में एक अच्छा सा कमेंट कर देना। तो भाई इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।